गुड बॉनिंग सुपरबाद केमचो सलाम उम्मीद है आप सब लोग बहतर होंगे अपना ध्यान रख रहे होंगे आपको पता है कि साइंटिस्ट ने एक अभी हाल ही में रिसर्च की है और उस रिसर्च में एक चीज मालूम चली है कि हमारा जो डियने है वो इम्मोर्टल है हमारा जिए डियने वो तो अमर है हमारी जो बॉडी है वो जुरूर जरूद के खत्मेया this समय बफर ग्यारिक कहते हैं कि जो भी सारा मेने आपको पहले बिताए कि सारा धुंइल आप ना वह दून्गे ची छो हनिने ना वह अमर रहें कैसे के नुर्ए है इस एक स्टोंज रार्ब दिन में पहुंचता है तो वह डिने मौलेक्वल अपने अपको राकता हुelle जनरेशन आफ्टर जनरेशन अपने आपको मेंटेन करता है वो एक प्रकार से DNA मॉलिकुल अमर हो गया और जो बॉडी होती है वो बैसिकली एक सिस्टम और मशीनरी के समयाने जहां पर DNA अपने आपको रेप्लिकेट कर रहा है और इंटरस्टिंग बात यह है कि बॉडी जो है लिएजिंग के सिंप्टों करता है वह इस चाहिए करता है और वही कचरा आपको आपस करना बंद करते हैं एक कोई और बंद पढ़ता है जिसके चलते हैं बाकि सेल्स को इस नो कोईनेट करने में दिक्कत होती है एक नेडवर्क है पुरा, उसन नेड़र्क का कोई system ऐसा है जो ठीक से काम नहीं कर पारा है और नहीं कर पारा है as a unit respond नहीं कर पार Under बच्चा क्या होता है कि कि मुंत्यूब के बाद आखे जो कर दा सकते हैं कई बार ब्रेंटेड होता है तो वह तो सब जीवी थे ना जीवी थे लोको है आहlier में करता है कि छोटा बच्चा जो है वो एक पूल में एक जो वाटर पार्क में टूप गया उसकी पारेंट्स ने फिसकी आइज और बाक्की ऑर्गन डॉनेट किये तो मतलब वो तो लीविंग थे चीक है मतलब एक सिस्टम का एक हिस्सा फेल किया और उससे विक्ति एज़े यूनिट काम नहीं कर पा रहा है तो फिर इंटरस्टिंग बात यह है कि साइंटिस कहते हैं कि जो बिलियंस ऑफ सेल्स अंदर होती है वो सभी सेल्स मिलकर एक सिस्टम की रूप में काम करती है और व कि अभी दुनिया भर के साइंटेस्ट बहुत सारा रिसार्च कर रहे हैं दैथ की उपर बहुत सुर्च कर रहे हैं और एजिंग के उपर बहुत सारी यू को कैसे बढ़ा सके हैं अब ठीक है और मुझे लगता है कि आने वाले 25-30 साल में 40 साल में बहुत सारे उत्तर हमको मिल जाएंगे कि एजिंग की प्रोसेस को लेकर हमारा जिसे आप देखोगे तो आज जो हमारे मतलब जेंग फूट तो के प्रॉब्लम है लेकिन आपको तो जो जो हेल्थ केर फैसिलिटी और जो चीजे डेवलप हुई ना उसकी चलते क्या है कि आज 40-45 एर में वे आदमी जो है आपको जो ह मतलब वक्त बहुत बदल रहा है समय और अब कई बार में यह सब बाते क्यों कर रहा हूं कई बच्चों ने मुझे से कोशन कि आने के आने के बाद मेडिकल का क्या होगा एक नया कोशन आ है किसी बच्चे के 500 नमबर जोड़ रहा है तीन सो उसने में सब्सक्राइब मेरा अ में कुछ कर लो बहुत अच्छी बात है तुम्हां में कुछ करो लेकिन आपको पता है चाहे वह चैट जी पीटी हो चाहे अरिटिफिशल इंटेलिजेंस हो चाहे कोई कंप्यूटर हो चाहे सुपर कंप्यूटर हो उसे इंस्ट्रक्शन देने काम हुमन विंग करते हैं पूरी टीम के पास चैट जीपीटी है सब लोग चैट जीपीटी भी यूज करते हैं दूसरे भी टूल्स यूज करते हैं लेकिन वेनेवर आई मैंने एक दिन प्रियोग किया मैंने बुला अपने टीम से कि वह एक फ़ला पर्टिकुलर में इस पर सब लोग content राइट करके सब लोगों ने अपने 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 अकॉर्डिंग चैट जीपीटी पर सर्च किया content को निकाला जब content निकलके फाइनली उन्होंने फिर एडिट भी किया और सामने आया ना तो तो सबके content अलग अलगते सबके input अलगते तो output अलगते आउटपूट के बाद करेक्शन अलग अलगते उसमें कहने का मतलब यह कि व्यक्ति जो सर्च करा जैसे गूगल है गूगल आपके पास भी गूगल वेरे पास भी अब गूगल में मुझे क्या देखना है गूगल में यह संग कर रहा हूं आप क्या सर्च कर रहा है यह डिपेंड करता है कि हमारी need क्या है मैं क्या सच रहा है मैं कह All of sectors करते ना संथ लो अमरसर बठे में बेठा हूं और चिन में से बेटने कोई बेटा है तो कुछ सर्च कर रहे होते हैं तो सेम चीज को हम डालते हैं अपने अपने तरीके से और हमको अलगलग रिजल्ट देखने मिलते हैं मतलब यह है कि आज भी कि आर्टिफिशल इंटलियंस पर जो सुपर कंट्रोल है वो यूमन विंग्स कही है और आगे भी वैसी रहेगा आगे भी वैसे ही रहेगा वो ठीक है मतलब यह सोचना कि आर्टिफिशल इंटलियंस के आने के बहुत कुछ बदल जाएगा मैं कहता हूँ कि जीसे दिख़िए एक जमाने में हम लोग गोड़न गोडे बैठके गोड़ा दोलाया करते थे पुराने समय की बात है टे पर जो है वो फ्लाइंग कार के टेस्टिंग हुई है यूरोप में पर तो फ्लाइंग कार पहले इसको लाइसंस प्रोवाइट किया है वे हाँ यह गारी सेफ है यूज के लिए तो मतला अगले बीस साल में आप देखेंगे उड़ने वाली कारें भी दिखाई पढ़ेंगे प आपको हर दस गाड़ी में से एक गाड़ी आपको बेटरी वाली दिख जाएगी और यह संख्या भी आधे सी वेधिक पहुंच जाएगी अगले पांस सालों मैं मतलब बेटरी ऑपरेटेड वहिकल टीकिना बेटरी चार्ज अपने दूप में घरी करो बेटरी चार्ज को जितना चलाना है कोई बार-बार चार्ज नहीं कराना गाड़ी को दिमे धिमे जो है वह एनरजी के एफिशेंट यूज की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं मतलब यह कि जितना टेकलाजी हमने डवलप किया ना उतने हमने दूसरे काम जिसे लोगों काम खतम नहीं है वह कंप्यूटर पर काम करने वाले लोगों को हायर ओर करने लगे पर टाइपिस्ट हुआ करते थे डिटीपी ऑपरेटर हुए अभी क्या आभी जो कॉंटेंट बनकी भी आ रहा है तो इस इंसान की इफिशेंसी वड़ रही है पहले डाइग्नोसेस के लिए नाड़ी पकड़ो यह करो बहुत सोचोस के बारे में अपना तमाम चीजे चेक करो तब जाके डाइग्नोसेस मना पाते हैं अब क्या है अब दश्जाचे लिखते हैं खट-खट-खट-खट पैरामेटर सामने आते हैं चेक करते हैं स्टतोस्कोप अगया कि आपका क्या देख रहा हूं तो क्या देख रहा हूं मैं सच कहूं दी मैं जब कभी बेरोजगारी है का मुद्धा बहुत सारा सुनता होना तो मैं यह बोलता हूं कि बेरोजगारी है बिलकुल मानता हूं अनिम्प्लाइमेंट है एकनोमिक प्रॉस्परिटी की पिछले दस सालों में जो है वो कम हुआ है मतलब कम यह हो कि जो महंगाई बढ़ी है इनिफलेशन बढ़ा है उसक कि जब मैं एंप्लाइमेंट देने के लिए लोगों के इंटर्वीउस करवाता हूं तो मैं क्या पाता हूं कागज के पत्तर लेके घुबरे लो डिगरिया है लेकिन काम कुछ भी नहीं आता है कहने को इंजिनर से कंप्यूटर के साइन्स के इंजिनर है परन्तु बैसिक्स से के मारकेटिंग पर बैसिक्स नहीं आते हैं कहने को एम बी एचर में बैसिक्स नहीं हैं मतलब पॉइंट यह है कि आप सिर्फ एक एक इंग्जाम पास करके डिगरी अर्जित कर रहे हैं और सरकार को अपने एज्यूकिशन सिस्टम को मूलगूर बदलना पड़ेगा मेइ वह बहुत एफक्टिव नहीं एक्चुली तो जो ट्रेनिंग होती है अपनी जिन ट्रेनिंग से हम एंप्लाइर आपको अदमी आपको क्यों रखेगा चॉप पे उसको कुछ काम करवाना आपसे और काम दिया को करना नहीं आता है तो आपकी डिग्री को लेकर लेगा वह तो म एक्सपर्टिन मतलब यूट्यूब में काफी इच्छा काम कर थे डिग्री अवग्राउंड की डिफरेंटी तो उसको पोस्ट के लिए कंसिडर किया गया विगी तो को चैनल मेनेज करना है तो पॉइंट यह कि आपको मेरे मुझे धान अच्छे से मेरे फादर जज थे तो मेरे हाथ लगी तो मैंने क्या देखा उसमें उनको टेलर टेलरिंग का काम उन्होंने सिखा हुआ था तो मैंने टेलरिंग का काम टेलर बनना था क्या वह ले नहीं हमारे समय में क्या था कि आप एट्थ नाइन्थ होते था आपको एक सब्जेक्ट चुनना पड़ता था वह क्यों करते थे ताकि आपको भी बेरोजगार ना हो तो वह जो इसकिल है ना कि आपको इसे फर जमपल कि आपको जो नई टेकलोजी उसे यूज करना है कैसे यूज करना है तो उसे पास होने के लिए नहीं करना वो डेली बिसिस पर करना है तो पॉइंट यह है कि इसकिल दिग्रियां काम हैं लेकिन प्रक्टिकल नॉलज बहुत जदा उनकोछी होगा, बतला बारवी पास बच्चा भी जोगा, तो कम्पीटर के वारे में उतना जान रहा होगा, इतना पने हां काई निरन नहीं जान रहा होगा, तो प्रॉब्लम वही है, हम स्किल पर फोकस करना च वहान हो नेकलो आपको आपके वह बिवा लू रहारे में आपके ऊके अपको नेकला, इस दाख है कि मैं कहां मोड और ता में पुर्चा था मोड़ था न भूंक है चलाने पी बेलगाडी चलने जमाने की बाते कर रहे है और तुम को कार पकड़ा दी किसी ने तमों है MARY मेरा तुछ और यायर्क राम कारियर हो मेरा चलने ड्हkiej吧 कार यह नहीं थी नईि किसी को मानलो। केवल घोड़े को चारा देने का काम था अब घोड़ा यूज ही नहीं होता है तो कोई दूसरा स्किल सीखना पड़ेगा ना तो मैं वही कहता हूं कि जितने लोग को लेकर बहुत परशान है ना वो लोगों से मेरी जो रिक्वेस्ट है कि भी है आप अपने पसंद को चुन लो और उसके एक कोई चीज इसको बुलते हैं स्किल उस पर काम करो स्किल बेस्ट जॉब एवलेबल है इस्किल बेस्ट जॉब एवलेबल है डिग्री जॉब खतम हो रहे है दी में दीन उसके लिए आपको कॉम्टेट इग्जामिनेशन निकालना पड़ेगा वो चीज इंपॉर्टेंट है चलिए तो मैं वही करता हूं आपसे कि आज की लर सब्सक्राइब करके एक साथ एक यूनिट की रूप में रिस्पाउंड करते रहा तो आप जीत जाते हैं चलिए वे ग्रेंटेट अल्दी बेस्ट बाइबाश